हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? इंडिया वर्सेस इंग्लैंड का मुकाबला था और जहां पे इंडियन क्रिकेट के लिए आज बहुत ही शेमफुल डे है, जहां हम पहला ही टेस्ट इंग्लैंड से 28 रन से हार गए, जहां पे हम एक्सपेक्ट कर रहे थे इंडिया के पास 190 रन की लीड थी, जो कि हमारे पास इतनी बड़ी बहुमूल्य लीड थी, उसकी बहुत बुरी तरीके से यहाँ पर धज्जियाँ उड़ा दी है इंग्लैंड ने। और जो दो दिन ओली पोप ने बैटिंग की है भाई, बहुत कमाल की की है। फर्स्ट आई अप्रिशिएट हिम कि ओली पोप ने बहुत कमाल की बल्लेबाजी दिखाई, इनोवेशन दिखाई और इंडिया ने बहुत ही ज़्यादा लापरवाही दिखाई। वो ये चाह रहे थे कि इंग्लैंड के बैटर्स गलती करें और इंग्लैंड के बैटर्स बहुत अच्छी बल्लेबाजी करते गए। 160 रन पे पाँच विकेट थे इनके, बट उसके बाद जो पार्टनरशिप लगी फॉक्स के साथ ओली पोप की, उनका कॉन्फिडेंस सातवें आसमान पर था। और जहां थर्ड इनिंग में आपके कैसे भी करके 200 सुपर टोटल नहीं बनता, वहीं इंग्लैंड का जो है 400 प्लस कैसे कर गए, ये देखने वाली बात है। बट वेस्ट इंडीज़ की आप बात करोगे ना तो भाई वेस्ट इंडीज़ के लिए भी ताली बजाना बनता है। और जो उनके गेंदबाज है भाई, क्या कमाल की गेंदबाजी, शमार जोसेफ ने जो गेंदबाजी की ना भाई, दिल जीत लिया उसने। उन उस बंदे की डेडिकेशन ने कि वो अपनी टीम को जिताने के लिए कुछ भी कर सकता है। और एक हमारे टेस्ट बॉलर देखिए और हमारे बैट्समैन देखिए, कोई भी डेडिकेशन है ही नहीं और पता नहीं क्या ही करने आते हैं, इनको अता पता कुछ रहता नहीं है। थर्ड इनिंग में बॉलर्स का फेलियर और फोर्थ इनिंग में टीम इंडिया से दो दो सौ तीस रन भी चेज नहीं हो तो भाई क्या चेज करेंगे, मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा। और यहाँ पे वेस्ट इंडीज ने इतिहास रच दी और इंग्लैंड ने भी हिस्ट्री क्रिएट कर दी कि यहाँ पे वो पिछली बार जब इंडिया आए थे तब भी उन्होंने पहला मुकाबला जीता था। यहाँ से आप ये मत कहिए कि इंग्लैंड जो है वो इंडिया को बैश कर देगा, पांचों के पांचों टेस्ट मैच हरा देगा। और जो ये कह रहे थे इंडिया इंग्लैंड को पाँच जीरो से हराएगी ना, उनका भी वहम तोड़ दिया कहीं ना कहीं इंग्लैंड ने। और यहाँ पर बेन स्टोक्स की कप्तानी से आपको सीखना होगा कि भाई वो कैसे अपने प्लेयर्स को कॉन्फिडेंस देते हैं। और रोहित शर्मा से आप ये देख लो कि भाई पिछले दो साल में दो टेस्ट मैच आप अपने देश में हार रहे हो, साउथ अफ्रीका में एक मैच ड्रॉ हारे हो एक टेस्ट मैच और एक टेस्ट मैच आपका इंडिया जीती है। पर यहाँ पर अगर हम देखें कि भाई इंडिया का क्या प्रोग्रेस रही है इस वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप में, तो भाई वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप में फाइनल में पहुंच जाए पर जीतना तो इनके बस की है ही नहीं टेस्ट में। बट आप देखोगे ना कि रोहित शर्मा की जो कप्तानी है टेस्ट में वो क्वेश्चनेबल है और उनकी बैटिंग को भी वो अफेक्ट कर रही है कहीं ना कहीं। और यहाँ पे कुछ पिछले कुछ टाइम से कुछ खास नहीं कर पाए हैं रोहित शर्मा। भाई वर्ल्ड कप में काफ़ी अच्छा किया था, बट टेस्ट में आप इनका पिछले एक साल का रिकॉर्ड निकालोगे तो रोहित शर्मा कुछ इतना अफेक्ट नहीं कर पाए हैं। पर रोहित शर्मा की कप्तानी भी अब खराब होती जा रही है दिन पर दिन टेस्ट मैच की। और अभी team India world test championship में कौन से नंबर पर ये जानकर आप हैरान रह जाओ। इंडिया सौ रन की लीड कंसीड करके कितने मैच हारी है आज तक आप रिकॉर्ड निकाल लीजिए, जब से टीम इंडिया खेल रही है आज पहली बार हारी है। और इंग्लैंड के लिए एक अलग मोटिवेशन है और इस चीज़ से टीम इंडिया को भी सीख लेनी चाहिए कि आप किसी भी टीम को लाइटली ना ले। और इंडिया के जितने भी क्रिकेट एक्सपर्ट हैं ना, वो ये बता रहे थे कि भाई जो इंग्लैंड है इसकी जो स्पिनर है वो बहुत ही घटिया क्वालिटी के हैं, उनको रणजी की टीम में भी जगह नहीं मिलेगी। पर वही बॉलर सात विकेट लेते हैं जो डेब्यू कर रहे हैं हार्डली, और उनके साथ लीच और जो बाकी गेंदबाज है रूट तक भाई आप नहीं खेले जा रहे। और जो टीम इंडिया का मिडिल ऑर्डर है वो बिल्कुल उनको स्पिन खेलनी ही नहीं आती भाई। अब कुछ भाई लोग कहेंगे तू सिखा दे, तू बोलना आसान है, पर जब आप उनकी परफॉर्मेंस देखोगे ना भाई, किसी भी कंट्री में जाके स्पिनर्स को वो नहीं खेल पाते। श्रेयस अय्यर को स्पिनर्स का किंग बोला जाता है कि वो स्पिनर्स को बहुत अच्छा खेलते हैं, बट यहाँ पर वो बिल्कुल भी नहीं टिक पाए। पता नहीं उनकी बैटिंग में क्या वो सीख कर आया रणजी में। और जब बांग्लादेश में थे तब तो श्रेयस अय्यर ने जिता दिया था। एक टाइम पे के एस भरत और रविचंद्रन अश्विन की जो पार्टनरशिप लगी थी वो ऐसा दिखा रही थी कि कहीं ना कहीं मैच निकाल ले जाएंगे, पर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ और एक विकेट गिरता वहीं दूसरा तीसरा गुच्छे में आता। और भारतीय टीम की बल्लेबाजी में कहीं ना कहीं मुझे टेक्निकल फॉल्ट बहुत सारे दिखे। और दूसरे TEST मैच दो फरवरी से होने वाला, देखते क्या टीम इंडिया बाउंस बैक करेगी। और जो लोग ये मान रहे हैं ना कि पहला TEST मैच हारते टीम इंडिया सीरीज हार गई है, ऐसे मौसमी फैन को तो मैं यही कहना चाहूँगा भाई कि वक्त सबका आता है और भारतीय टीम आने वाले मुकाबले में बहुत अच्छा करके दिखाएगी। और अच्छा दिन बुरा दिन सबका आता है, पर कहीं ना कहीं जो ये टेक्निकल फॉल्ट है ना भारतीय टीम की बल्लेबाजी में कि इनको स्पिन खेलनी नहीं आती। सेकंड TEST मैच में देखना ये इंटरेस्ट रहेगा कि भारतीय टीम क्या स्पिन ट्रैक बनाएगी या फिर आपकी जो फ्लैट पिच होती है वो बनाए, क्योंकि अगला मैच वाइजैग में होने वाला है। और जब पिछली बार जब ENGLAND INDIA आई थी, पहला मुकाबला वाइजैग में हुआ था और वो मुकाबला इंग्लैंड बहुत ही आसानी से जीती थी और वहाँ पे टीम इंग्लैंड का बहुत अच्छा रिकॉर्ड भी है। आप बताइए कि आपका क्या कहना है, भारतीय टीम पहला TEST मैच कैसे हारी, किसकी गलती थी, और वहीं वेस्टइंडीज ने जो जीती है किसकी वजह से जीती है, क्या उनके मन में था, उनके जो फॉर्मर प्लेयर्स हैं वो भी कितने ज़्यादा खुश थे। ब्रायन लारा को देखकर मैं बहुत खुश हुआ कि वो बहुत इमोशनल थे। और I wish कि वेस्टइंडीज़ अपने जिस चीज़ के लिए वो जानी जाती थी पहले अपने फॉर्म में वापस आएगी। और वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।